दोस्तों, आप लोग बहुत से mobile phone में देखे होंगे कि बैक वाला बटन जो है इस साइड रहता है। देख सकते हैं इस साइड में एरो से दिखा रहा हूँ, इस साइड रहता है और इस साइड जो है ये रहता है, यानी कि इसे क्लीन करने के लिए यहाँ पे ऐसे करके आप इसे क्लीन कर सकते हैं, इस पर क्लिक करके इस साइड वाले बटन से, और इस वाले से आप बैक जा सकते हैं, जैसे कि मैं बैक आ गया। लेकिन दोस्तों अब के फ़ोन में जो देखेंगे आप, उस फ़ोन में इस साइड बैक वाला बटन रहेगा और उस साइड रहेगा क्लीन वाला बटन। तो दोस्तों ऐसा आप कैसे कर सकते हैं अपने mobile phone में कि आपका भी बटन इस साइड हो जाए बैक वाला। तो दोस्तों ऐसा आप करते हैं कि आपको बहुत ही परेशानी होती है, आप सही से इसे बैक नहीं कर पाते हैं। जैसे कि मैं कुछ भी ओपन करता हूँ, यूट्यूब ही ओपन कर लेता हूँ और इसे मुझे बैक करने के लिए इस बटन पर टिपना चाहिए, लेकिन इस पर मुझे एक बार टाइप करना पड़ता देखनी है। उसके बाद आपको सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपकी जो ये बटन है ये इस साइड चला जाएगा और ये इस साइड चला आएगा, यानी कि बैक वाला बटन एकदम अच्छे तरीके से इस साइड चला आएगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में यही हम आपको बताने वाले हैं कि आपके mobile phone में ऐसा अगर हो गया है, क्योंकि दोस्तों मेरे mobile phone में जो है गलती से ये ऐसा हो गया है, मैंने बहुत सी वीडियो बनाई है, ये वाला बैक वाला बटन जो है इस साइड रहता था और ये वाला बटन इस साइड रहता था, लेकिन दोस्तों पता नहीं कैसे ये इस साइड हो गया। लेकिन मैंने देखा इस सेटिंग को जाकर तो सेटिंग से ये थोड़ा सा गड़बड़ी हो गई थी, इसलिए ऐसा हुआ है। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो एडिटिंग या फिर फोटो एडिटिंग सीखनी है फ्री में तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर हर रोज़ एक नई वीडियो अपलोड करता हूँ वीडियो एडिटिंग और फोटो एडिटिंग से रिलेटेड। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आप अपने इस बटन को कैसे चेंज कर सकते हैं, यानी कि इसे आप कैसे इस साइड ला सकते हैं बैक वाले बटन को। सबसे पहले आपको सिंपल से अपनी सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सेटिंग को ओपन करेंगे ऐसा इंटरफेस आपके सामने आता ही होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे चले आना है, स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है इस टाइप से, जैसे कि मैं आ रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं आपको सेटिंग मिल जाएगा, एक एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करके ओपन कीजिएगा। लेकिन फ्रेंड्स आपको अगर आपकी दूसरी मोबाइल है, मेरी दूसरी मोबाइल है, यानी कि अलग-अलग मोबाइल में अलग सिस्टम रहता है, तो इसलिए फ्रेंड्स आप इस एडिशनल सेटिंग को अपने यहाँ पे सर्च बॉक्स में सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसमें लिखकर सर्च कर सकते हैं, आपके सामने वो सेटिंग आ, आ जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स आपको इसे नीचे चले आना है। जैसे कि मैं यहाँ से एडिशनल सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ, सर्च नहीं करूँगा, आप सर्च कर सकते हैं, नहीं मिलेगी तो इस पर सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, अगर आपको यहाँ पे देख सकते हैं फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन है, अगर आपको नहीं दिखता है तो दोस्तों यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं, डायरेक्टली वहाँ से इस सेटिंग पर आ सकते हैं। तो मैं सिंपल से यहाँ पे फुल स्क्रीन डिस्प्ले के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देख सकते हैं मिरर बटन का ऑप्शन है, इसमें आपको सिंपल से यहाँ पे mirror back and menu button से यहाँ पे आपको सिंपल से इसे इनेबल कर देना है। ये डिसेबल रहेगा तो फ्रेंड्स आपको इनेबल कर देना है, आप जो आपकी बटन है ये सही से हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं ये बटन चेंज हो चुकी है, बैक वाला बटन इस साइड आ गया और ये जो क्लीन का बटन था ये इस साइड आ गया। तो दोस्तों ऐसी ही सेटिंग मेरी ख़राब हो गई थी, इसलिए मैंने सोचा कि ये एक वीडियो बनाया जाए इस पर, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, आपके साथ भी ऐसा हो तो आप अपनी सेटिंग को सही कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बहुत ही प्रॉब्लम होती है बैक जाने में ऐसा अगर हो जाता है तो। तो चलिए दोस्तों उम्मीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी subscribe कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, और दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।